Hello and Welcome to Spice Box & Cooking आज मैं शियर कर रही हूँ मूली के पत्तो की सब्सी की रेसिपी अखतर हम मूली के पत्तो को ऐसे ही फेक देते हैं लेकिन मूली के पत्तो की बहुत अच्छी सब्सी और चट्टनी और पाकी रेसिपी भी प्रिपेर की जा सकती हैं मूली के पत्तों की सबजी बनाने के लिए हमें चाहिए एक मीडियम साइज की वाइट मूली मूली के पत्ते दो बंच इन्हें हम बारिक काट लेंगे मूंग दाल आधा कप, पेल एक बड़ा चमच, जीरा एक चमच, हरी मिर्श दो बारिक कटे हुए लहसुन चार से पांच इसे बारिक काट लेंगे हल्दी पाउडर एक चौथाई चमच, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें और पानी मूली के पत्तो की सबसी बनाने के लिए हम सबसे पहले मूंग डाल को धोकर के पानी में एक घंटे के लिए भिखोकर रखतेंगे अब हम एक पैन में तेल गरम कर लेते हैं यहाँ पर मैंने सरसो का तेल यूस किया है इसलिए इसे दूआ उतने तक हम गरम करेंगे लेकिन अगर आप रिफाइन और लिउस कर रहे हैं तो उसे इतना गरम नहीं करना होता है पिर जब अच्छी तरह से गरम हो जाए तब हम उसमें डालते हैं जीरा जीरे को अच्छी तरह से हम भून लेंगे अब हम इसमें डालते हैं हरी मेर्ड और प्रता हुआ लैसुन लैसुन को हम अच्छा सुनहरा होने तक भून लेते हैं अब हम इसमें जो डाल हमने भिवोकर रखी हुई है वो डाल देंगे अची तरह से मिक्स कर लेते हैं साथ ही इसमें हम डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और हल्दी पाउडर दाल को पकाने के लिए इसमें हम पानी डालेंगे अभी मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है लगभख दो बड़े चमच और अब हम ढखकर दाल को पकने के लिए रख देंगे दाल को हमें तब तक पकाना है जब तक की ये पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाती है क्योंकि मूली और मूली के पते पकने में ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं इसलिए हम दाल को लगभख पूरा पकने देंगे और उसके बाद हम इसमें कटे हुए मूली के पते और मूली के पीसिस को डालेंगे दाल को हम बीच बीच में चेक करते रहेंगे अभी इसमें मैंने आधा का पानी डाला है और अब इसे ढखकर हम पकने देते हैं दाल को पकने में 10-12 मिनिट का टाइम लग जाता है ढखे हुए बर्तन में और इसे बीच-बीच में हम स्टोर करते रहेंगे और चेक करते रहेंगे 10-12 मिनिट में दाल अच्छी तरह से पकर तयार हो जाती है अब ये दाल पकर तयार है ये ये करे अब ने अच्छी तरह से प्रेस हो रही एचाब दो आपपकर तयार है अब हम इसमें मुली के पते और मुली के पीसिज डाल देंगे को हम अची तरह से mix कर लेंगे नहीं तो दाल सिर्फ नीजे रह जाएगी इसे अची तरह से हमσιम कर लेंगे और अब इसे ढखकर हम 2-3 मिनिट तक पकने देते हैं बाद में इसे चेक कर लेंगे और इसे हम तब तक पकने देंगे जब तक कि मुली के पीसिस पुरी तरह से सॉफ्ट हो जाएं तो यह थी मूली के पतों की सबसी बनाने की एक रेसिपी। यह थी मूली के विदू को करया यह थी मुली के। ज़िय। यह था सबस्ट एक बाजब रेसिपी और शब्सक्राइब चानल पर मोर जाए विदू आट लीजुटू झालुटू